Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं मसाला आलू गोभी। जी हाँ, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। खाने के बाद आप उंगलियां चाटते रह जाओगे, लेकिन उंगलियां चाटने के बाद आप प्लेट ज़रूर चाटोगे। इतनी टेस्टी ये सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे किस तरह से बनाएंगे अपने घर पर। तो फ्लेम ऑन करके मैंने पैन रख दिया और तीन चार बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है, क्योंकि अब हम करने वाले हैं आलू को फ्राई। तो आलू को मैंने अच्छी तरह से धो कर साफ़ करके छील कर कट कर लिया है लंबाई में। तो शेप आप कोई भी दे सकते हैं इसको। तो इसे हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है जब तक गोल्डन कलर ना इसके ऊपर बढ़िया सा आ जाए। तो आलू और गोभी हम दोनों ही फ्राई करने वाले हैं। तो शैलो फ्राई करेंगे, तो अच्छी तरह से इन्हें फ्राई करेंगे। तो ये देखिए कलर बहुत बढ़िया आ चुका है, गोल्डन कलर आ चुका है। बस इससे ज़्यादा हमें और फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं अलग प्लेट पर और इसके बाद हम फ्राई करेंगे हमारी गोभी। तो आलू सारे मैंने निकाल लिए हैं, तो डाल देते हैं इसमें गोभी। तो लीजिए, गोभी भी मैंने ऐड कर दी है। गोभी को मैंने थोड़े बड़े बड़े पीसीज में कट किया है, आप देख ही रहे हैं। तो इसी तरह आप पीसीज रखिएगा, अच्छी लगती है खाने में भी और टेस्ट में भी बहुत बढ़िया लगती है। और ये गोभी हमारी टूटती भी नहीं है। तो इन्हें भी हमें अच्छी तरह से गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है। तो ज़्यादा समय नहीं लगता, दो तीन मिनट लगते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ चुका है ना। बस अब इससे ज़्यादा इसे भी हम और फ्राई नहीं करेंगे, इन्हें भी निकाल लेते हैं प्लेट पर। तो निकाल ली मैंने गोभी भी। अब इसी ऑयल में हम डालेंगे दो चुटकी हींग, साथ में डालेंगे साबुत जीरा आधा चम्मच और एक तेज पत्ता तोड़कर मैं डाल रही हूँ इसमें। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इसका, ऐड ज़रूर कीजिएगा। थोड़ा सा भून लेते हैं तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से। तो अब हम डाल देंगे इसमें हमारा कटा हुआ लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। दो हरी मिर्च मैंने ली हैं और लहसुन अदरक को भी चॉप कर लिया। आप पेस्ट भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये इस तरह से बहुत अच्छा लगता है। एक तो ये तले पर चिपकता नहीं है पैन में और फ्राई बहुत बढ़िया तरीके से होता है। तो अब साथ में ही मैं डाल दूँगी इसमें हमारे चॉप किए हुए प्याज। तो दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे मैंने, जिन्हें चॉपर में चॉप कर लिया है। अब इन्हें भी अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और भून लेते हैं जब तक इसमें गोल्डन कलर ना आ जाए। मसाला अच्छी तरह से भुनना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये देखिए हल्का गोल्डन कलर आ चुका है इसमें। बस इससे ज़्यादा हम इसे और फ्राई नहीं करेंगे, भुनेंगे नहीं। तो अब हम डाल देते हैं इसमें हमारे ग्रेट किए हुए टमाटर।
तो दो टमाटर हैं, इन्हें भी मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। तो लीजिए, टमाटर भी अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे हमारे मसाले। तो मसाले देख लेते हैं, जिसमें मैंने लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, धनिया पाउडर एक बड़ा चम्मच, और साथ में लिया है लाल मिर्च का पाउडर एक चम्मच, साथ में मैंने लिया है भुने हुए जीरे का पाउडर एक चम्मच, और ये है हल्दी पाउडर। डाल देते हैं और बाकी के कुछ मसाले हैं वो बाद में ऐड करेंगे। उनसे तो उसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया बढ़िया आ जाता है। मतलब कि हमारी जो गोभी है ना, गोभी आलू की सब्ज़ी लाजवाब बन जाती है। तो अब हमें इसे भूनना है अच्छी तरह से, सात से आठ मिनट कवर कर देते हैं और लो फ्लेम कर देते हैं, आराम से भूनने देते हैं। तो ये देखिए सात से आठ मिनट हो चुके हैं, ऑयल अलग हो चुका है, आप देख ही रहे हैं। बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है इसमें और मसाला भी हमारा बहुत ही अच्छी तरह से भून चुका है। बस अब हम क्या करेंगे, अब हम डाल देते हैं इसमें हमारे फ्राई किए हुए आलू और गोभी। लीजिए, गोभी आलू चली गई इसमें, मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से ताकि सारा मसाला जो है ना आलू गोभी के ऊपर अच्छी तरह से लिपट जाए। बस ये मसाले का ही कमाल है सारा, जिससे हमारी गोभी आलू की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो लीजिए, मैंने अच्छी तरह से इसे मिक्स कर दिया है और अब हम डालेंगे इसमें कुछ और मसाले, वो भी देख लेते हैं। ये है आधा चम्मच आमचूर पाउडर, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इससे। आधा चम्मच ही डाल रही हूँ मैं इसमें गरम मसाला। एक बार फिर मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से। तो लीजिए, मिक्स हो गया अच्छी तरह से। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा आधा कप के करीब पानी। तो पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया और इसे हम लो फ्लेम पर पकने देंगे जब तक हमारी गोभी आलू अच्छी तरह से पक ना जाए। तो छः से सात मिनट हो चुके हैं, लो फ्लेम पर मैंने इसे पकाया है। ऑयल देखिए अच्छी तरह से सेपरेट हो चुका है। मिक्स कर देते हैं एक बार इसे अच्छी तरह से और एक मिनट के लिए और पकने देते हैं। उससे पहले हम इसमें डाल देते हैं कसूरी मेथी, साथ में ही मैं डाल दूंगी काफ़ी सारा हरा धनिया। तो लीजिए, हमारी जो गोभी आलू की सब्ज़ी है ना बिल्कुल तैयार है। तो डाल लेते हैं इसे बोल में। ये देखिए, आप इस तरह से एक बार गोभी आलू की सब्ज़ी बनाकर देखिए या आलू गोभी की सब्ज़ी बनाकर देखिए, आप वाकई उंगलियां चाटेंगे और साथ के साथ प्लेट भी चाट जाएंगे। आप इसे परांठे के साथ, नान के साथ, चपाती के साथ, जिसके साथ मर्जी खाइए। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।